आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं bhel stock के बारे में। चूँकि इस स्टॉक में देखेंगे कि कल क्वार्टरली रिजल्ट रहे थे और रिजल्ट से पहले इसके जो ट्रेंड थे वो निगेटिव थे, इसके बाद इसके रिजल्ट डिक्लेयर हुए थे। और यहाँ मैं आपको दिखाऊं तो सेल्स देखेंगे तो क्वार्टरली बेसिस पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड दिखा, forty six thousand, forty six hundred seventy two crore के सेल्स से स्टॉक के जो सेल्स रहे वो फिफ्टी टू हंड्रेड करोड़ के सेल्स डिक्लेयर होते हुए दिखे हैं। ये दोनों पर्सपेक्टिव से, चाहे आप क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे देखें या फिर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, तो ट्रेंड काफ़ी विजिबल अप ट्रेंड में दिखा है। इसके साथ ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी थोड़ा सुधरते हुए दिख रहा है। और इसके साथ ही इसके नेट प्रॉफिट देखें तो कंपनी प्रॉफिटेबल रही है। वहीं अगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे देखें या ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी प्रॉफिटेबल रही है। हालांकि जो एक्सपेक्टेड नंबर थे सिक्सटी करोड़ के आसपास तक का, वो तो कंपनी ने डिक्लेयर नहीं करा है, लेकिन टेन ट्वेल्व हंड्रेड करोड़ के आसपास तक के प्रॉफिट डिक्लेयर रहे हैं। और इसके साथ ही देखेंगे इस स्टॉक में promoter holding as it is है, एफ आई की होल्डिंग थोड़ा बहुत घटते हुए दिखी है, लेकिन नहीं सॉरी एफ आई और डी आई की होल्डिंग दोनों बढ़ती हुई दिखी है। तो बिल्कुल भी यहाँ से ट्रेंड काफ़ी विजिबल दिख रहा है और इस एफ आई और डी आई की होल्डिंग बढ़ने के कारण ही यहाँ देखें तो स्टॉक के ट्रेंड जो है अपर लेवल में सस्टेनेबल ट्रेंड दिखा है। इस समय इस स्टॉक को लेकर के पर्सनली मेरा व्यू काफ़ी पॉजिटिव है। और इसके चार्ट को भी देखें तो एक राउंडिंग पैटर्न बनाते हुए दिख रही है। इस समय देखेंगे एक वन साइडेड अप ट्रेंड के बाद थोड़ा बहुत रिजेक्शन सेवेंटी एट एटी के आसपास का दिख रहा है। इस लेवल को सस्टेन करता है तो दूसरा टारगेट वन ट्वेंटी तक के with in three to five month में दिखेंगे। और जो नेक्स्ट टारगेट अगले टू ईयर के लिए निकल के आ रहा है वो टू हंड्रेड प्लस तक के टारगेट आ रहे हैं। Result above the expectation positive result रहा है। इसके साथ ही एफ आई और डी आई की बढ़ती होल्डिंग और व्यू काफ़ी विजिबल है। तो ट्रेंड वन साइडेड नहीं दिखता है, हमेशा देखेंगे जिग जैग वो साइड डाउन ट्रेंड हो या अप ट्रेंड तो व्यू बिल्कुल पॉजिटिव है, सेल करने की गलती नहीं करेंगे।